दोस्तों, हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक रहेगा The Chimney Sweeper. इस पोएम को लिखा है William Blake ने। दोस्तों, मैं आपको इस पोएम के टाइटल The Chimney Sweeper का मतलब बताता हूँ। दोस्तों, यहाँ पर स्वीपर का मतलब है साफ करने वाला और दोस्तों चिमनी का मतलब है आग जलाने का कोई स्ट्रक्चर। दोस्तों, सेवनटीन्थ और एटीन्थ सेंचुरी में इंग्लैंड में जब लोग अपना घर बनवाते थे तो घर के ही अंदर से वो एक चिमनी भी बनवाते थे ताकि ज़्यादा ठंड पड़ने पर उस चिमनी में आग लगाकर वो खुद को ठंड से बचा सकें। क्योंकि दोस्तों उस टाइम पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती थी और लोग ठंडी से बचने के लिए यही उपाय करते थे। क्योंकि दोस्तों इस चिमनी में आग लगाई जाती थी और इसका आकार भी छोटा होता था, इसलिए गरीब बच्चों को इसकी सफाई के लिए लगाया जाता था और उनको कुछ पैसे भी दिए जाते थे। और इस चिमनी की सफाई करने के लिए उन बच्चों के माता-पिता खुद उनको भेजते थे ताकि ये बच्चे थोड़े से पैसे कमाकर अपनी फैमिली को सपोर्ट करें। लेकिन दोस्तों बच्चों से कोई भी काम करवाना यानी कि मजदूरी करवाना चाइल्ड लेबर होता है और हमारी ये पोएम चाइल्ड लेबर के ही बैकग्राउंड पर लिखी गई है। दोस्तों हमारे पोइट ने इस पोएम को टू पार्ट्स में डिवाइड किया है। इसके पहले पार्ट का नाम है सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस, जिसको 1789 में पब्लिश करवाया गया था, और इसका सेकेंड पार्ट है सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस और इसको पब्लिश करवाया गया था 1794 में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस पोएम के फर्स्ट पार्ट को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस। दोस्तों इस पोएम में दो बच्चे आपस में बात करते हैं। वो दोनों ही चिमनी साफ करने जैसा खतरनाक काम करते थे। दोस्तों इस पोएम में पहला बच्चा कहता है, I was just a little boy when my mother died. जब मेरी माँ की डेथ हुई तब मैं बहुत छोटा था। My father then sold me into the chimney sweep profession before I even know how to speak. मेरे पिता ने मुझे चिमनी साफ करने के काम में तब लगा दिया जब मैं ठीक से बोलना भी नहीं जानता था। Since then all I have done is sweep chimneys and sleep covered in dirt. और तभी से मैं चिमनी साफ करने का काम करता हूँ और उसी चिमनी की धूल में लिपट कर सो भी जाता हूँ। A new boy arrived one day. His name was Tom Dacre. Chimney साफ करने के प्रोफेशन में एक नया बच्चा आता है, उसका नाम था Tom Dacre. He cried when his curly lamb like hair was shaved off. वो इसलिए रो रहा था क्योंकि उसके भेड़ जैसे घुंघराले बाल सेव कर दिए गए थे। I told him not to worry, with a shaven head his beautiful locks would not have to get dirt from all the chimney dust. मैंने उसे बताया कि उसे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसके घुंघराले और सुंदर बाल अब चिमनी साफ करने की वजह से धूल मिट्टी में गंदे नहीं होंगे। Later that night Tom fell asleep. उस रात टॉम सो जाता है। He had a vision in a dream. उसको एक सपना आता है। He saw row upon row of dead chimney sweepers in black coffins. वो अपने सपने में मरे हुए चिमनी स्वीपर्स को देखता है जो एक कतार में कॉफिन में सो रहे थे, यानी कि उनकी डेड बॉडी ताबूत में बंद पड़ी थी। An angel came along with a key and unlocked the coffin, setting the sweeps free.
एक एंजल आती है और चाबी से उन सभी ताबूतों को खोल देती है और सारे चिमनी स्वीपर्स आज़ाद हो जाते हैं। Then they frolic in green fields, bathing in clear water and basking in the sun. और फिर सभी चिमनी स्वीपर्स हरे भरे मैदानों में घूमने लगते हैं। वो लोग साफ पानी से नहाते हैं और सूरज की धूप सेकते हैं। Naked, clean and without their work implements, the sweeps rise up heaven on clouds and play in the wind. अब ये सभी चिमनी स्वीपर्स बिना किसी काम के हेवन जैसे दिख रहे हैं, बादलों के साथ खेलते हैं। The angel tells Tom that if he behaves well, God will take care of him and make sure he is happy. Angel Tom से कहती है कि अगर तुम अच्छे से बिहेव करोगे तो गॉड तुम्हारी हेल्प करेंगे, यानी कि तुम्हारी सुरक्षा करेंगे, और वो इस बात के लिए तुम्हें आश्वस्त भी करेंगे कि तुम खुश रहो। The next day Tom woke up. अगले दिन टॉम अपने इस सपने से जाग जाता है। We got out of bed before dawn and went with our bags and chimney brushes to our work. और फिर हम सभी अपने अपने बिस्तर से उठकर अपना बैग और अपना चिमनी साफ करने वाला ब्रश लेकर अपने काम पर चले जाते हैं। It was cold morning but Tom seemed fine. सुबह सुबह ठंड थी लेकिन टॉम अच्छा दिख रहा था। If we all just work hard, nothing bad will happen. अगर हम सभी अच्छे से मेहनत करेंगे, हार्ड वर्क करेंगे, तो हमारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होगा।